अंखे मिली दिल धड़के बदले हुए हरकतों ने जता दिया कि बेटा तुम अब महबत में हो बाते हुई फिर इजहार हुआ हमारे सो कॉल्ड सिक्रेट्स वर्ड से पड़ा हटने लगा था वक्त रुख बदला धीरे धीरे नाराजगी बढ़ी थोड़े से डेस्परेट हम हुए थोड़ा सा स्पेस उन्हें चाहिए था और ये नाराजगी डेस्परिसी और स्पेस के चक्कर में प्यार गुम हो गया था वो तिन हफ्तों से हमारे मिलने से ज़्यादा आँखों में आशू मिला करते थे इस बार मिलने को बुलाया तो हमने कह दिया कि आए हो तो नहीं शुरुवात की बात करना वरना इस बार हम आशूं को नहीं रोप पाएंगे और नहीं तुम्हारी नमी महसूस कर पाएंगे आशू लफजों तक आगी रे तो दिल का सोया सायर जाग गया और कहने लगा अगन है जो दिल में वफा की तो उसको यू जाया ना कर देख पगले बस भी कर ले अब खुद को यू गवाया ना कर मैं चार दिन की आशकी वो रुमानियत का चांद है मैं ओश का सांस पर्ष तो वो बरसात है मेरी ठकान हर दफाव उसमें सुकून की नीन सोता है भूल गया खुदा उसको उसकी एहमियत बताना वरना क्या कभी चाहत गुरूर के लिए रोता है फिर हमारी गलत फहिमी उनसे बर्दास नहीं हुई उन्होंने कहा वो हमसे दूर जाना चाहते है सईकायते उन्होंने पेश की और शिकायतों के सलसले में हमने भी कह दिया तुम हमें पाकर भी खुजाते हो दो पल तुम से बात करने को तुम काम के बीक हमें ठुकरा जाते हो वक्त के साहे में उन्तजार करती है तुम जाने पर यात करते हो वक्त तुम शिकायत न समझो तो बता दें कि में भी हैं तो हमें भी बहुत है, मगर मेरी आश्की यह फर्माती नहीं हर बात में रूठते हो तुम्यों हर बात में रूठते हो तुम्यों मानों यह रिष्टा शिकायत है कोई आश्की नहीं और एक आखरी बार आखरी मुलाकात में अलपा जुबान पर उतर आते हैं ना चाहकर भी खयालों में तस्वीर तेरी सजाती हूं रोज तुझे बना के तुझे मिटा के मैं तुझ में ही मिट जाती हूं अब तो शायद आसान होगा तुम्हारे लिए यह कहना कि हम अजनवी हैं अब तो शायद आसान होगा तुम्हारे लिए हमें अजनवी बताना वरना जूटी तसलियां दिलाना होता होगा तुम्हारे लिए आसान नहीं यह बस पैगाम है उस बे नाम जुदाई का यह बस कात की दास्ता वे सुभेश्री थैंक यू